श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 4 अक्टूबर को नवरात्रि का अंतिम दिन है, नवरात्रि का आखिरी दिन है और नवरात्रि की नवमी तिथि है। इस नवमी तिथि पर आपको मात्र 9 लौंग से आपके जीवन की समस्त बाधाओं को दूर करना है। जीवन में जो भी रुकावटें आ रही हैं उन सभी को दूर करना है। बहुत ही आसान सा उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए जानते हैं किस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। नवरात्रि के आखिरी दिन यानी कि नवमी को माँ सिद्धिदात्री की पूजा का विधान है। देखिए, माँ सिद्धिदात्री के कारण ही भगवान शिव को अर्धनारीश्वर नाम मिला था, क्योंकि सिद्धिदात्री के कारण ही भगवान शिव का आधा शरीर देवी का बन गया था। अर्धनारी का जो रूप भगवान शिव ने धारण करा था वो माँ सिद्धिदात्री का ही है। तो समस्त सिद्धियों को देने वाली, जो हमारे शास्त्रों में 8 सिद्धियां बताई गई हैं, वो माँ सिद्धिदात्री की कृपा से ही मिलती है। इसीलिए आपको ये उपाय करना है केवल 9 लौंग से। 9 लौंग लेंगे, साबुत लेंगे, टूटे हुए खंडित लौंग नहीं लेंगे, ठीक है। साथ में एक दीपक लेना है और एक कपूर लेना है। अब आपको क्या करना है, आपके घर के मंदिर में माँ दुर्गा की फोटो के सामने ही ये उपाय करना है। देखिए, ये जो 9 लौंग है, आपके घर में जो भी धन कमाता है, जो भी व्यक्ति धन कमाता है, चाहे वो स्त्री हो पुरुष हो, जिसकी वजह से आपके घर की जीवनी चल रही है, उसी के ऊपर ये उपाय करना है, ठीक है। अगर आपके घर में 2 लोग कमा रहे हैं तो दोनों लोगों के ऊपर भी ये अलग-अलग उपाय कर सकते हैं। यदि एक कमा रहा है तो एक बार उपाय करें। और जिस भी व्यक्ति के वजह से आपके घर का काम चल रहा है तो उसी व्यक्ति के ऊपर से 7 बार उल्टा उतारना है, उल्टा घड़ी की उल्टी दिशा में उतारना है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज उतारना है 7 बार। 7 बार जो सामने वाला उतारेगा तब उसे रीम क्लीम एम सिद्धये नमः इस मंत्र का जाप करना है। रीम क्लीम एम सिद्धये नमः। ध्यान रखें, जीवन में जो भी गलत कार्य उसके हो रहे हैं जीवन, वो सब दूर होने वाली है इस उपाय से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, कपूर के अंदर लोग है, दीपक के अंदर कपूर के अंदर आपको डाल देना है और कपूर को प्रज्वलित करना है। और जिसके ऊपर से भी उतारा करा था उसको माँ सिद्धिदात्री का ये मंत्र रीम क्लीम एम सिद्धये नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। यदि आपको कोई और मंत्र आता है सिद्धिदात्री का तो वो भी आप जाप कर सकते हैं, या तो ओम एम रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, ये जो सदाबहार मंत्र है, इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। मात्र 108 बार आपको ये जाप करना है। देखिए, यदि धीरे धीरे कपूर खत्म हो रहा है जाप करते करते तो आप थोड़ा सा कपूर आपको डाल देना है। ध्यान रखिए वो जलता रहना चाहिए, दीपक जो है वो जलता रहना चाहिए जब तक आपने मंत्रों का जाप करा है। बस इतना सा उपाय करना है और ये उपाय आपको रात्रि में करना है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना। अंतिम दिन है, माँ सिद्धिदात्री की कृपा से जीवन के सारे संकट दूर होने वाले हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।